हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ अन्नपुर्णा और आपका स्वागत है मेरे कीचन में आज मैं बनाने वाली हूँ रेस्टरून स्टाइल दाल पालक तड़के वाली तो आएए देखते हैं किन चीजों के आवश रकता है। मैंने दिया हैं पालक एक टमाटर, एक प्याज、 धनियापत्ती, हरे मिर्च, इम्ली उसके बाद मैंने दाल लिया हैं चना दाल, मूंग दाल, रहयड़ दाल मसूर दाल। मैंने चार दाल लिया है, आप चाहो तो कोई एक दाल या दो दाल भी ले सकते हैं, फिर उसके बाद तेल, और तड़का लगाने के लिए कुछ लसुनकी कर लिया है, चाना दाल, उड़त दाल, जीरा, सरसो, सुखी लाल मिर्च, एक करिया पती की स्ट्रिप है, मिर्च पॉर् प्रेशर कुकर में और पालक को भी मैंने एकडम बारीक चॉप कर लिया है, अब मैं सारी चीजों को डाल रही हो कुकर में, मैं अले हम लोग दाल या तो प्लेन बनाते हैं, या फिर पालक को प्लेन बनाते हैं, दोनों को combination करके बनाओ, तो इसका कbourg अच्छा लगता है, इमली यह आपको जादा खटा पसंद है तो थोड़ा जादा डालना या अधरवाइस कम मैंने एक निम्बू की साइस का जितना डाला है फिर इसके बाद नमक और हाब ग्लास पानी पानी मैंने बहुत जादा नहीं डाला है सिर्फ आधी ग्लास पानी डाला क्योंकि पालक पा बड़ गोटनी से करो तो जादा अच्छा रहेगा मैंने इसको एकदम अच्छे से घोट लिया है घोटने के बाद इसमें मैं पानी डालके इसकी कंसिस्टेंसी पर्फेक करूंगी पानी डालते समय हमें याद रखना है हमें ठंडा पानी नहीं डालना है पानी को कुन-कु मैं तढ़का लगाओंगी अभी मैने पहले तो थुड़ा सा नमक डाला था अभी हाफ स्पून मैंने और नमक डाल दिया है नमक आप अपने टेस्के अपढ़ेंग एज़स कर लेना आप मैं इसको मिक्स कर रहे हूं मिक्स करके अभी मैं तढके किलिए तढका वाला पएन इसमें मैंने डाला around 2 spoon oil, उसके बाद जैसे oil गरम हुआ, इसमें मैंने डाला चना दाल, उड़त दाल, इसको मैंने अच्छे से mix किया, mix करके अब मैं डालूंगी लसुन की कलिया, लसुन की कलियों को तोड़ा दरदरा करके डालना, अदरवास फ्लेवर की छीटे हमारे ओपर मैं इसमें डाल रही हूँ, हिंग, हिंग डालके, थोड़ा सा mix करके, अब यह जो मिर्च पॉडर में डाली हूँ, यह completely optional है, यह look wise बहुत अच्छा दिखता है, इसलिए मैंने डाला है, और फ्लेवर भी अच्छा आता है, बस हमारा पालक डाल बन के ready है, आप भी इसे बना अगर अच्छा लगा हो, तो चैनल को like, share और subscribe करें, साथ में बेल आइकन क्लिक करें, ताकि आने वाले वीडियो का notification आपको मिल सकें, thank you